अपने job card ko online Kaise check करें कि आपका बना है कि नहीं, अगर नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाली है। कृपया वीडियो के अंत तक बने रहें। अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है। मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में लिखना है NREGA dot N I C dot in. NREGA dot N I C dot in लिखने के बाद उसको search कर देना है। search करने के बाद पेज पेज को खुलने देते हैं। जब पेज खुल जाता है तो सबसे पहले हम डेस्कटॉप साइट मोड लगा लेंगे, जिससे मेरा जिससे मेरा पेज कंप्यूटर की तरह दिखने लगे। अब ग्राम पंचायत वाले पे पहले वाले साइट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मेरा दूसरा पेज ओपन होगा। कृपया प्रतीक्षा कर लेते हैं, ओपन होने देते हैं। मेरा दूसरा पेज खुल गया है और हम जूम करके देखते हैं। job card जॉब स्लिप वाले पे दूसरे वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखते हैं कि मेरा दूसरा वाला पेज खुलेगा। ये देखो, भारत के जितने भी राज्य हैं सगरे खुल के आ गए हैं मेरी स्क्रीन पे। जो मेरा राज्य उत्तर प्रदेश है, हम उस पर क्लिक कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश पर क्लिक करने के बाद दूसरा पेज खुलेगा। दूसरा पेज खुलने के बाद हम देखते हैं आगे क्या प्रोसेस। कुछ नेट स्लो होने की वजह से समय लगा, मेरा दूसरा पेज खुल गया है। हम सबसे पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक ईयर्स 2021-22 वाले पे क्लिक कर लेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हम अपना डिस्ट्रिक्ट चुन लेंगे, कौन सा मेरा डिस्ट्रिक्ट है। मेरा डिस्ट्रिक्ट हरदोई है। हरदोई के देख लेते हैं क्या ये हरदोई है, हरदोई पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद हम दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो मेरा ब्लॉक है, ब्लॉक वाले पे क्लिक कर लेंगे। माधवगंज है, माधवगंज पे क्लिक कर लिया। उसके बाद हम ग्राम पंचायत अपनी चुन लेते हैं। जो मेरी ग्राम पंचायत है, हमारी ग्राम पंचायत कुरसर बुजुर्ग देहात है। कुरसर बुजुर्ग देहात पे हम कुरसर बुजुर्ग पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद हम सर्च बार कर search कर देंगे। search करने के बाद थोड़ा search कर रहे हैं, कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद मेरा दूसरा पेज खुल जाएगा। थोड़ा नेट स्लो होने की वजह से थोड़ा समय लग रहा है, इसलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं। मेरा दूसरा पेज जब तक खुलता है तब तक हम प्रतीक्षा करेंगे थोड़ा। हाँ, ये मेरा दूसरा पेज खुल गया है। उसके बाद हम पहले वाले ऑप्शन में जूम करके दिखाते हैं। पहले वाले ऑप्शन में पाँचवें नंबर पे जाना है। पाँचवें नंबर पे और जूम कर लेंगे। job card एम्प्लॉई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद search करेंगे। ये देखो मेरी ग्राम पंचायत की जितनी job card लिस्ट हैं वो सारी खुल के आ गई हैं। अपना इस job card में लिस्ट में नाम देख लें। कृपया वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। आपका धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।